नमस्कार, मैं हूँ राम किंकर सिंह। देश का दिल दिल्ली और दिल्ली का दिल कनॉट प्लेस। कनॉट प्लेस के सेंट्रल पार्क में इस वक्त मैं मौजूद हूँ। जिस तरह से आम आदमी पार्टी के मुखिया और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने साफ तौर पर RWAs को कहा है कि वो मिनी पार्षद बनाएंगे, ऐसे में RWAs क्या सोचते हैं इस बारे में? उनको तो पावर मिलने जा रही है, अब बहुत कुछ हो सकता है। और जब दिल्ली का हर एक नागरिक एज ए सीएम की तरह काम करेगा तब ऐसा लगता है कि दिल्ली में काफी कुछ बदलाव आएगा। और यही वजह है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऊर्जा यानी United Resident Joint Action Forum, जो कि दिल्ली की ढाई हजार से ज्यादा RWAs का प्रतिनिधित्व करते हैं, उसके अध्यक्ष अतुल गोयल, साथ ही साथ आप देख सकते हैं जो तमाम पदाधिकारी हैं अलग-अलग RWAs के, वो यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो अतुल जी, आपको बहुत बहुत बधाई और मुझे लगता है कि आप बहुत दिनों से मांग करते रहे हैं कि RWA को पावर दी जानी चाहिए, अब तो वो पावर मिल रही है आपको।
पावर तो मिल रही है, सीएम साहब की अनाउंसमेंट से लग रहा है कि वो पावर मिलने जा रही है, पर उस पावर के साथ काफी कुछ क्वेश्चंस लगे हुए हैं। जब आप mini councillor की अनाउंसमेंट करते हैं तो mini councillor का मतलब है कि आपको फोर्थ टायर ऑफ गवर्नेंस को आप अप्रूव कर रहे हैं, और फोर्थ टायर ऑफ गवर्नेंस को जब आप अप्रूव कर रहे हैं, आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के अंदर सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन जो अमेंडमेंट था जो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुआ, उसके अंदर पंचायत के अंदर तो हो गया, अर्बन बॉडीज के अंदर RWAs का नाम आता है। पर अगर वो आप करने जा रहे हैं तो then it has to be an act enacted by parliament. और जब तक दिल्ली स्टेट गवर्नमेंट जो है कैबिनेट मीटिंग के अंदर ये एक पास ना कर दे और उस, उसको अप्रूवल के लिए एलजी और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ना भेज दे, तब तक ये पॉसिबल नहीं है। और अगर सीएम साहब वाकई में ये चाह रहे हैं कि वो RWAs को एम्पावर करने के लिए इंटरेस्टेड हैं और दिल्ली का रूपरेखा स्वरूप बदलने के लिए तैयार हैं, तो सबसे पहले उनको अर्जेंट बेसिस पे आज के आज ही एक अपनी कैबिनेट की मीटिंग बुलानी चाहिए, इस मुद्दे के ऊपर एक रेजोल्यूशन पास करना चाहिए और उस रेजोल्यूशन को तुरंत इफेक्ट से लागू करने के लिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को रिक्वेस्ट करना चाहिए।
नहीं, आपको कोई शक शुबा लग रहा है क्या? अभी तो घोषणा हुई, हो सकता है किया जाए।
शक सुबह की बात यह है बिकॉज जब फोर्थ टायर आपने, आपने संज्ञा दी है mini councillor, mini councillor constitutional authority RWA है, RWA कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी नहीं है। पर जब किसी को आप mini councillor बना रहे हैं, दैट मीन्स कि आप एक वार्ड को सब वार्ड में कन्वर्ट कर रहे हैं। अगर आप सब वार्ड में कन्वर्ट कर रहे हैं तो फिर हमें इस MCD election की जरूरत ही नहीं है टेक्निकली। फिर हमें mini councillor से ही आप इलेक्शन आप करवाते, मिनी काउंसलर्स का सिलेक्शन करते। देखिए, बहुत बड़ा कंफ्लिक्ट आ रहा है, दोनों बातों के अंदर कंफ्लिक्ट आ रहा है। हमने जो बात बोली कि आप रेजिडेंट्स वार्ड कमेटी बनाइए हर एक वार्ड के अंदर, जिसमें RWA की लीडरशिप को नॉमिनेट करके हम वो ग्रुप जो है as a consultative group ward level पे काम करेगा, जिसके अंदर डेवलपमेंट के इश्यूज के ऊपर चर्चा होगी और एक्शन टेकन रिपोर्ट्स होगी, ग्रीवेंसेस को वहां पर रिकॉर्ड किया जाएगा।
पर अगर आप मिनी काउंसलर्स को बोल रहे हैं कि वो MCD चलाएंगे तो आप दोनों बातें एक तरफ, एक ही चीज के अंदर दोनों बातें करने की कोशिश कर रहे हैं। आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से पल्ला भी झाड़ रहे हैं और दूसरी तरफ आप RWA को एम्पावर करने की बात भी कर रहे हैं।
अच्छा, ये पहली बार नहीं है जब इस तरह की घोषणा हुई। इससे पहले मुझे याद आता है कि मोहल्ला सभा की भी बात की गई थी, RWA को एम्पावर करने की बात पहले भी हुई थी। अब एक नया, नई बात, एक नई पेशकश, क्या कहेंगे?
सर, पहले जो मोहल्ला सभा हुई थी वो मुझे तो दिख नहीं रही कहीं पे कहीं होती भी हो, और उसमें भी सारे वो पार्टी मेंबर्स ही थे जो भी थे। RWA को उसमें भी साइडलाइन किया गया था। और जहां तक मैं RWA की बात करूं तो RWA एक ऐसी फोर्स है जो इन पॉलिटिशियंस से काम करवा सकती है। नहीं तो वो तो काम तो होता है, बुक्स में काम होता है, लेकिन प्रैक्टिकल कुछ नहीं होता। लेकिन अगर ये RWA फोर्स को एक तरह से उसको वो अपने साथ लेना चाहते हैं तो उनके काम को लेना पड़ेगा, उनकी राय लेनी पड़ेगी। बिना राय के आप अगर उनको किस तरह वो कह रहे हैं फंड्स दे देंगे, तो कैसे फंड्स दे देंगे? कौन सी RWA के फंड देंगे? कौन सी रजिस्टर्ड RWA, कितनी कितनी बड़ी RWA को फंड देंगे, कितने उसमें मेंबर्स होने चाहिए, कोई पता नहीं है। लेकिन अब ये होगा कि नई नई RWA बननी शुरू होंगी, उसमें भी इन्हीं के ही लोग होंगे और उनको फंड्स मिल जाएंगे। तो ये जैसे मोहल्ला सभा हमने कहीं देखी नहीं होती हुई, ऐसे ही RWA को एक तरह से ये डिमोरलाइज कर रहे हैं मेरे हिसाब से। RWA बहुत बड़ी फोर्स है जो दिल्ली को सुधारने के लिए, दिल्ली में, दिल्ली को अच्छा बनाने के लिए वो फोर्सफुली काम कर रही है और इन सभी पॉलिटिशियंस के साथ जबरदस्ती उनसे काम हम करवाते हैं।
अच्छा देखिए, बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है कि एक तरफ mini councillor बनाने की बात हो रही है, दूसरी तरफ जो RWA के प्रतिनिधि हैं, पदाधिकारी हैं, उनका ये कहना है ये तो डिमोरलाइज किया जा रहा है। सबसे बड़ा मुद्दा यही उठा कि आखिर पहचान कैसे हो कि नकली RWA कौन, असली RWA कौन। तो क्या रजिस्ट्रेशन बढ़ गया है कल से जब अनाउंसमेंट हुआ?
रजिस्ट्रेशन मेरे ख्याल से अब बढ़ जाएगा, बहुत ज्यादा रजिस्ट्रेशन बढ़ जाएगा, नई नई RWA का मशरूमिंग चालू हो जाएगा। कोई भी सात आदमी मिलकर एक नई RWA का नॉमिनी करा के रजिस्ट्रेशन कराना चालू कर देंगे और ये प्रोसेस बढ़ेगा। हमने देखा जब मोहल्ला सभा अनाउंस किया था आज से सात साल पहले, उस समय भी नई नई RWA का मशरूमिंग हुआ था, उस समय भी रजिस्ट्रेशन बढ़ा था और अब कल की अनाउंसमेंट के बाद दोबारा से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बढ़ेगा।
तो ये ये क्यों हर बार ऐसा होता है? सात साल पहले गोयल साहब कह रहे हैं कि ऐसा हुआ था और फिर 2022 में ऐसी बातचीत, इसके पीछे मंशा क्या दिखती है राजनीतिक दलों को?
आप तो खुद ही इसका जवाब दे रहे हैं। कुछ कुछ होता है ना चुनावी जुमले, हम ये चुनावी जुमले हैं, ये ठीक है कि हमें पॉजिटिव रहना चाहिए, जो कुछ भी है उसको पॉजिटिवली लेना चाहिए, पर यथार्थ ये है कि जैसे आपने खुद बोला कि ये तो पहले भी कह चुके हैं, मोहल्ला सभा को क्या हुआ, मोहल्ला सभा उसके बाद बात ही नहीं हुई। बनाना तो अलग बात है, उस इलेक्शन होने के बाद कभी किसी आप सीएम साहब ने या आम आदमी पार्टी के किसी भी आदमी ने कभी मोहल्ला सभा की बात ही नहीं की है। तो हम क्या सोचें उसका नंबर एक। नंबर दो, जैसे कह रहे हैं आर डब्ल्यू को आप बनाएंगे तो आर डब्ल्यू का पहले प्रारूप तो बनाइए कॉन्स्टिट्यूशनल पर, वो तो जो एक सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंदर बनता है, कोई भी सात मेंबर्स की सभा बन जाती है। आर डब्ल्यू का जो एक एक्ट है, आर डब्ल्यू क्या होगी पहले तो वो बनाइए ना, उसके बारे में कोई बात नहीं है। और फिर अब ये बोलेंगे आप, I don't know BJP वाले क्या बोलेंगे, वो कुछ और बोलेंगे। They have to all sit together and realise that yes, as per the constitutional amendment जो है, हमें उसके हिसाब से पहले RWA को उसका प्रारूप एक्ट के हिसाब से बनाएंगे, तभी एक कदम आगे बढ़ सकते हैं हम, नहीं तो ये चुनावी जो जुमले इनका कोई फायदा नहीं है।
देखिए, चुनावी जुमला जैसा शब्द का इस्तेमाल हुआ, इस पर तो सुप्रीम कोर्ट भी अपनी चिंता जाहिर कर चुका है, लेकिन अमूमन आप कैसे देखते हैं इस पूरे घटनाक्रम को जब कहा जाता है कि हम मिनी पार्षद RWA को बना रहे हैं?
मैं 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 इस बात को मानता हूं कि चुनावी जुमला है, मगर इस झगड़े में नहीं पड़ के, बट ये कुछ एक्शन तो करके दिखाएं। मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग, यदि इनको ये करना ही था तो जो ऑलरेडी RWAs हैं उन्हीं को कह देते कि आपके लिए पांच लाख रुपए का फंड्स है इस ब्लॉक के लिए, इसके लिए दो लाख है, तो वो फंड्स इनके हिसाब से खर्च हो, तो ऐसा तो होना चाहिए ना। उनका बिल भी हमारे जो काम किया गया है वो अप्रूव्ड बाई RWA से हो, तभी कोई फायदा है। केवल कह देने से, जैसे अभी इन्होंने कहा कि सात बंदों के हिसाब से कोई भी ये अपना बना लोगे तो वो पहला बैन हो जाना चाहिए कि आज के बाद अनाउंसमेंट के बाद जितनी भी नई RWAs बनेगी वो सौ, दो सौ, ढाई सौ बंदों के हिसाब से होगी कम से कम। या तो अभी जो फंड्स दिए जाएंगे या फंड्स एलोकेट किए जाएंगे या खर्च किया जाएगा जो पुरानी RWAs है केवल उनके बेस के ऊपर।
ठीक है, देखिए वही मसला निकल कर आया है कि कह तो दिया गया कि मिनी पार्षद बनाएंगे, लेकिन असल नकल की पहचान कैसे होगी? और अब कहीं ऐसा तो नहीं कि घोषणा के बाद फंड के चक्कर में RWA ही रजिस्टर्ड होनी शुरू हो गई। तो जब जब यही नहीं पता है कि असल RWA कौन है, नकली RWA कौन है, तो फिर फंड किसको दिया जाएगा?
ये फंड देने की बात बोल दी है, देने का काम तो अभी भी कर सकते हैं। एमएलए फंड है, एमपी फंड है, बीजेपी, कांग्रेस, जो भी पार्टी इन पावर्स हैं उनके पास जो काउंसलर है वो भी है, एमएलए है वो भी है। तो एमएलए फंड अपना एलोकेट करें, अभी अनाउंस करें सीएम साहब कि इसका 50 परसेंट जो है RWA के कहने से लगेगा, 50 परसेंट एमएलए के कहने से लगने दो। तो एमपी का भी ऐसे कर सकते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट अनाउंस कर दे तो अपने आप RWA एम्पावर हो गई। तो फंड की टेंशन तो बाद, ये mini councillor बना के हमारा कद छोटा करना चाहते हैं। हम तो भिड़ते हैं एमपी एमएलए से, ये हमें काउंसलर से भिड़वाना चाहते हैं ताकि एमएलए एमपी इंजॉय करें। हम ये होने नहीं देंगे। हम इंडिपेंडेंट बॉडी है, इंडिपेंडेंट रहेंगे। हम जो गलत काम करेगा उसको पॉइंट आउट करेंगे।
हम्म तो साफ है, देखिए आपने एक एक तरह से बहुत ही जो तकनीकी पेच है वो यहाँ पर निकल रहे हैं। बीइंग ऊर्जा प्रेसिडेंट अतुल जी, आपसे पूछना चाहूंगा कि जो अक्सर ऐसी चीजें हुई, मतलब ये दूसरी बार ऐसी घोषणा हुई है, सात साल पहले भी ऐसा कुछ किया गया था, तो ऐसे में अब आप इसे किस तौर पर देखते हैं कि RWA कितना सशक्त होगा ऐसी घोषणाओं से, खासकर चुनाव से ठीक पहले अगर कोई भी पार्टी करती है?
देखिए, दोनों तरीके से हमें समझना पड़ेगा इसको। हम RWA की मूवमेंट को किल नहीं होना देना चाहते, ये ऊर्जा का आ, गोल है। हम RWA सक्षम बने, एम्पावर बने, तरीके से एम्पावर बने, कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से एम्पावर्ड हो, उसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं। पर पॉलिटिकल लीडरशिप किसी ना किसी तरह से स्कटल करने की कोशिश कर रहे हैं RWA मूवमेंट्स को। जब आप एक एरिया के अंदर मल्टीपल RWAs का क्रिएशन आप करवाएंगे और फिर आप उसके अंदर से अपने चहेते RWA को पिक कर लेंगे और जो एग्जिस्टिंग RWA है जो एक्चुअली में काम कर रही है एरिया के अंदर, उसको आप रिडंडेंट करने की कोशिश करेंगे, तो कहीं ना कहीं मतभेद पैदा होंगे आपस में रेजिडेंट्स के बीच में, इनफाइटिंग बढ़ेंगी लोकल एरियाज के अंदर। अगर आपकी कॉलोनी अगर 500 मकान है और 500 मकान में अगर डिवीजन होकर तीन या चार RWA क्रिएट हो गए, because सात आदमी का ग्रुप जो है वो RWA बना सकता है, तो क्या होगा? मल्टीपल RWAs का क्रिएशन होगा। सरकार से खास तौर पे निवेदन है कि वो RWA की एक तो पहली बात तो वो डेफिनेशन, सरकार किसको RWA मानती है वो डेफिनेशन डिक्लेयर करे। दूसरा, उस RWA के अंदर मिनिमम और मैक्सिमम स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ से मतलब है कितने मिनिमम मेंबर्स उसके हो सकते हैं, कितने मैक्सिमम मेंबर्स हो सकते हैं, उसको डिफाइन कर दे। ये दो चीजें जब तक वो नहीं करेंगे, पावर आएगी, पैसा आएगा, वो बाद की बातें हैं, पर सबसे पहले आप उसकी उसकी रूट्स, जड़ें तो बनाइए। जब तक जड़ ही नहीं है, मैं हवा में बात कर रहा हूं कि उसके ऊपर फल भी लग गया और मैंने खा भी लिया, तो वो बेकार की बात है। पोल्यूशन दिल्ली में इतना बड़ा मुद्दा है जिसके अंदर 2016 के अंदर ग्रैप आया, जिसके अंदर डिस्ट्रिक्ट रेवेन्यू कमेटीज के अंदर जो है एसडीएम को एम्पावर किया गया कि वो RWA से कंसल्टेशन करके 14 डिपार्टमेंट्स दिल्ली के नॉमिनेट हुए उसके अंदर, जिनको काम करना था साथ में मिलके। आज तक एक भी मीटिंग अगर उस लेवल पे हुई हो तो मुझे बता दीजिए। ऊर्जा ने 2017 के अंदर जोनल लेवल की कमेटियों का गठन कर दिया था, जिसके अंदर उस जोन के RWAs का, उस जोन के ऑफिशियल्स का, उस जोन में जो एक्टिविस्ट थे उनको सबको साथ लेके गठन कर दिया था और उन कमेटियों को हमने इनके सामने पेश कर दिया था कि आपका काम हमने कर दिया, आप इन कमेटियों को अडॉप्ट करके आप कंसल्टेशन मीटिंग चालू कर दीजिए और अपना काम चलाइए।
यानी यानी कि जब कुछ खास नहीं करना हो, होता है लेकिन RWA का इस्तेमाल करके एक अच्छी मुहिम के तौर पर प्रदूषण को दूर करना होता है, तब RWA का इस्तेमाल नहीं किया जाता। लेकिन अब RWA को कहा जा रहा है हम तो पावर दे रहे हैं। शीला दीक्षित के जमाने की याद आती है सर, आप में से कई लोगों से बात हुई, उन्होंने कहा कि उन्होंने रेसिडेंट्स की भागीदारी बनाई थी, RWA की भागीदारी बनाई थी, वो भागीदारी क्यों खत्म हो गई आगे चलकर? वो क्या तब से आपने आवाज नहीं उठाई कोई?
भागीदारी इसलिए खत्म हुई because that was again an personal arrangement CM का, it was not a constitutional arrangement. So जैसे सीएम गई वो खत्म हो गई, पर्सनल बेस पे जो होगी वो रहेगी, उसकी कोई सस्टेनेबिलिटी नहीं होती है ना। सो, अभी भी यही हो रहा है। मुझे ये बताइए अभी वाई दिस दिस ये अनाउंसमेंट अभी इलेक्शन से पहले क्यों हुई है? पांच साल से तो है वो पावर में, तीन साल आठ साल हो गए, तब क्यों नहीं हुआ? All of a sudden before the election ये जुमला क्यों आया है?
अब RWA क्या करेगा?
RWA क्या कर सकता है? लड़ेगा, झगड़ेगा, यही कर सकता है ना, जाके अपनी बात रखेगा। मगर बात कोई सुनता है? केजरीवाल जी ने आज तक किसकी बात सुनी है? नहीं।
कह दिया गया, कह दिया गया, तो RWA का अब अगला कदम क्या होगा?
नहीं, अगर ये नहीं करते हैं आके, अगर अपने जो भी उन्होंने अनाउंस किया तो हमें कॉन्स्टिट्यूशनली जो भी करना चाहिए, मे बी सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी जैसे मैटर चल रहा है उसमें इंटरवीन करना पड़ेगा और कॉन्स्टिट्यूशनली एलजी और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, बिकॉज लीडर्स ऐसे अनाउंस करके भाग नहीं सकते।
ठीक है, आप, आप क्या कहेंगे?
देखिए, हम आप कह रहे हैं कब हो, क्या करना है, ये जहाँ जो अब तक यहाँ तक ले आए हैं, जिसने उनको मजबूर किया ये अनाउंस करने के लिए, वो ऊर्जा का ही स्ट्रगल है ना, यहाँ तक आ गए हैं तो ये स्ट्रगल चलता रहेगा जब तक हम अप, अपना मंजिल अचीव नहीं करते हैं। बाकी इनका जो, इनके जो प्रोमिसेस हैं, अभी if you talk about election जो हो रहा है, चलो इससे बाहर हटके, जो कॉर्पोरेशन का काम आपने देखा है, कोई नोबडी सेटिस्फाइड, बट जो दिल्ली गवर्नमेंट है उसके जो काम है, यमुना पोल्यूशन क्या हुआ, पहले से ज्यादा डर्टी है, एयर पोल्यूशन पहले से ज्यादा जहरीली हवा है, और पूरी MCD को इन्होंने काम नहीं करने दिया, ये भी इसमें भी कोई डाउट नहीं है ना। They have choked MCD. So किसी पे भी बिलीव करना मुश्किल है। ये स्ट्रगल हमारा चलता रहेगा और ये लड़ाई कोई आप रुकने वाली नहीं। अच्छी बात है, अच्छी बात है जो उन्होंने अनाउंस किया है, we will make sure, we will try कि वो इसके ऊपर अमल करें।
आप लोग ऊर्जा के मेंबर हैं, ऊर्जा यानी United Resident Joint Action of Delhi, ढाई हजार RWA का प्रतिनिधित्व करता है। लोगों का एक घोषणा पत्र भी ऊर्जा ने तैयार किया है और उसमें साफ तौर पर कहा था कि RWA को भागीदारी दी जाए और उनको बाकायदा शामिल किया जाए अपने डे टू डे रूटीन में, ताकि इलाके के लोगों के बीच और सरकार के बीच, MCD के बीच जो कड़ी होती है वो RWA ही होता है, उसका सही तौर पर इस्तेमाल हो पाए। लेकिन अब ये माना जा रहा है कि यह उसी घोषणा पत्र का नतीजा है, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का ये कहना, लेकिन अभी भी मानते हैं कि बहुत कुछ किया जाना बाकी है। प्रेमचंद मिश्रा के साथ राम किंकर सिंह, दिल्ली, Aaj Tak.